पूर्णिंग बेटा केमिकल कानिक्स की लास्ट क्लास में अपन पढ़ेंगे वेटा टेंप्रिचर डिपेंटेंस और रेट आफ रेक्शन इसमें काफी कुछ वर्ड आएंगे तो मैंने कहा है इस चेप्टर का हीरो मैंने कहा था रेट आफ रेक्शन उसकी पढ़ाई थी और तो आदी चेप्टर में तो हीरो मान लिया मैंने और आदी चेप्टर में जो हीरोईन है एंट्री आजए वह हीरोईन इसे एक्टिविशन इनर्जी यह क्या होती है यह आज अपन भूण सा डिसक्श करेंगी लास्ट फ्लास है तो सब से कले टेंप्रेचर डिपेंटने करे अच्छी तरह जानते हो तेमप्रेचर बढ़ता है तो rate of reaction बढ़ेगी क्यों तो कि मॉलिक्यूल्स की activation energy बढ़ेगी kinetic energy बढ़ेगी kinetic energy बढ़ेगी तो वो collide करेंगे बीच में और एक दुसरे के टक्कर मारेंगे करेंगे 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 तो फिर वो क्या होगा एक दूसरे को स्पीड बढ़ेगी rate of reaction और temperature coefficient क्या है वो हम बात करना चाहते हैं तो simple बात है when temperature increase temperature increase rate of reaction rate of reaction rate of reaction also increase increase because because kinetic energy kinetic energy of molecules of molecules increase and they collide between each other they collide collision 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 होती है जिससे वो rate of reaction बढ़ती ही और एक आता है बढ़ा कि जब 10 degree temperature बढ़ा थी प्रूब करनेंगे अपने ग्राफ से कि जब 10 degree बढ़ाते है माल लिजे 10 degree पर rate constant kt और kt plus 10 10 degree को अपने increase करें माल लो दस दिग्री बढ़ाते हैं तो kt पे और kt plus 10 पे जो होता है ratio इसको यह इसमे rate of reaction double और triple ना भी दस डिग्री temperature बढ़ाने पर rate double से triple हो जाती है ठीक ना तो इस ratio को temperature coefficient भी का है temperature coefficient तो यह temperature coefficient का द्यान दबना क्या होता है 10 degree बढ़ाने पर rate का double और triple हो जाना है प्यारे बच्छों जब rate temperature बढ़ता है तो उसमें कॉलाइड बढ़ती है तक्कर करते है आपस में तो collision तो कट जो है वो तो 10% मतलब 2% बढ़ता है लिए बहुत जादा बढ़ जाता है तो बच्छो temperature और rate constant में एक relation दिया था इस theory को आपस्प्लेट करने वाला scientist था आरेनियस तो आप पड़ेंगी आरेनियस theory तो लिखेंगे पन आरेनियस gives a relation between a relation between relation between rate constant rate constant k and temperature and temperature known as known as arhenius arhenius equation उसको equation जानना अदे से okay guys, k is close to e k is close to a.e.e.e.a by rt यह है बच्छा आरेनिस क्या है गटा, A.E की पावर है, पावर में है E A by R T, तो गटा, पिस आरेनिस की इसको बोलते हैं, आरेनिस क्यों है, इसमें आपके में वागी है, मैंने का आटा, इस चेटर में जो हिरोईन है, में पड़ाई जो है, उसकी पीछे हो है, आक्टिविशन अर्थी आ आटा, इसमें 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 आटा थान यहाँ बहुत इंपाटन गैटरान जानते हो पांड दान फिर आस जानते हो उन्य घ्स कांस टैंट तो नौग हो अब जानते और असले। मैं है यह नहीं पूरो हैेहो पॉसको बแตs आब आप मी में क्या नालना है में पॉइंट्स अफ दा आरेनियस थियोरी यह आरेनियस थियोरी कही यह है में पॉस्टुलेट्स ले तो में पॉइंट्स बता रहता हूं आरेनियस थियोरी के में पॉइंट्स अफ आरेनियस थियोरी पॉइंट्स आफ आरेनियस थियोरी तो इनको यार रखना हाथ वी इन पोड़े सागफ फुरी बना दोगे मैं डिसकुस कर लेता हूं तो सब लाडायां नोस तो सब जंदे करता है जिनके बास एक्स्टाइनर्जी होती वो ही तो फ्रस्टपॉइट करते हैं only those molecules which are participatory in reaction age active molecule those molecules which are not participatory in reaction are non inactive molecules toh active molecules or inactive molecules पता हाँ था ही when we increase the temperature active molecules increase then they complete the reaction one simple point है this is my first point है all the molecules all the molecules are not... in reaction only only those molecules participate only those molecules participate participate which have extra energy Extra energy extra energy than average energy. Average mmm Average energy इसकेस पास उर्पारिस्पेशटिश्पेश इक्स्टा पालोय लृजिस कुले इक्स्टा पार्सिपेट काम करता है पड़ा ही किया है। इसको से पास पासEKTSRA ENERGY हो तो अपनीे ENERGY दूसर में तो सारे molेकुल varitिट नहिए करता है They are called active molecules These are called active molecules इस आप को एक टीव मोली क्यूल करता है कॉन करता है जो एक्टिव ब्रेट करता है बंचों साफिसे स्टेजिछ हैं एक्टिव मॉलीक्यूलस और इनक्टिव मॉलेक्यूलस और इनक्टिव मॉलेक्यूलस और एर एक्लिवियम फे नहीं हो दम, सबर्लिवं और रहते हैं though third point है कि जब भी कोई दूनिया में प्लीů कोат P जीने के लिए एक minimum energy होगी तब भी वपन जीवन है तो उसका नाम है threshold energy क्या है बटा किसी reaction के लिए जो minimum energy required होती है उसे threshold energy का दा है activation अलग चीज है threshold energy क्या होती है minimum energy minimum energy energy required minimum energy required for completion of reaction for any reaction for any reaction non-s non-s threshold threshold energy energy threshold energy क्या होती है minimum energy जो required होती है अब यह सब चीजे है मस समझ में आएगी graph से तो एक surface class energy profile diagram बना देता हूं उससे सारी चीज आपको पड़िया समझ में आ जाएगी और क्या है इस सब चीजे एक्टिविन हैं कि उस सब चीजे समझ में आएगी ठीकिक ना तो एक graph जाएगी graph बना देता है बीच में फिर फोर्थ पॉइंट बाद या लिखेंगी ठीक ना तो प्यारे बच्चों जहां दीजिए समझने की पड़ाई अब है कि मालिक यह कोई भी reaction है उसको complete होना है तो उसको एक पहाड से निकलना पड़ता है प्रता है यह energy और time की बीच मे अब सबसे बड़ी बात है कि इसकी energy यह जिरो से लगा कि इसके पहाड तक यहां तो पहुत नहीं वह इधर आना यहां तो ज्यांदे न रियक्टेंट होता है और यहां कौन जिराजमान होता है प्रड़क्ट ओके अब इसकी energy है इनकी तो यह सबकी energy है यहां तक तो पहुंचे हुए energy नहीं होते तो आदमी जिनना थोड़ी है जिरो energy वला तो दुनिया होता ही है तो एक molecule है इसका हमने कुछ तो energy उसकी है इसको बनता है average energy of molecules और यह minimum चाहिए यहां से लगाता है इस पहाड के last point तक आपको energy की requirement है यहां से लगाकर यहां तक यह वाली energy इसका नाम है threshold threshold energy क्या मैं इतनी आपके पास में है इतनी requirement है यह minimum energy इतनी चाहिए रितीज है आपके पास तो अब यह extra energy यहां से यहां तक नाली यह वाली energy यह पहाड जो है यह पहाड जो है energy barrier it is called activation energy यह आपको लागी बढ़ेगी इतनी तापके पास है और यहां पहुचना इस पहाड के आपको क्या करना पड़ेगा कॉलाइड करना पड़ेगा एक्स्टा energy gain by the collision इने reaction known as activation energy तो activation energy क्या है रुच्छों यह जो पहाड है तीसरी energy कौन सी है activation energy को इसको किससे दिखाएंगे इस chapter की heroine को बोलता हूं मैं इसको इससे दिखाएंगे reaction energy क्या होगे threshold energy threshold energy minus threshold मैं से minus करनो यह वाली इस मैं से minus करनोगा तो यह जो है कि ना minus average energy of molecule average energy of molecule तो activation energy का मतलब है activation energy barrier यह रुकावट है यह रियक्टर को product बनाना को इस पहाड से निगल लाना यह वालगा जो पाहड है यह एक्टिविशन energy होता है तो क्या है definition मनाता है activation energy की यह पहले तो आप diagram बना लीजिए अराम से फिर इसको बटाता हूँ वीडियो को pause करके वीडियो रोब करके इस diagram को याद करना तीन energy याद करनी कौन कौन से पहले threshold यह वाली, average यह वाली और activation यह वाली ठीक है activation energy को आएगी threshold पैसे average को निकाल दो को यह activation energy आजाएगी अब मैं इसकी definition मना लीजिए वीडियो वीडियो pause कीजिए और मना लीजिए तो definition क्यान की अब अब को define कर लेते हैं इसको तो क्या करें को define extra energy, extra energy का सबते है पांदी या excess energy का उतो हाँ best है excess energy which is gain by which is gain by collision collision इसको अब लीजिए पांदी आख तो किगना वादी आख प्र पांदी इसका इसका पांदी आख तो आख तो पांदी सिपिशन पांदी सिपिशन पांदी सिपिशन इन reaction रीक्षिन रीक्षिन और नॉन एस एक्टिवेशन एनरजी जो चप्रिटे एकपर एक्टिवेशन एनरजी होती है क्या है एक्टिवेशन एनरजी जतनी ज्यादा होती है जितना पएड़ यहां जितना बढ़ा हुता है अग suscri complex जादा निचेक चाहिए तो राट नहीं एक्टिवेशन recuperation करते हैं बढ़ता है और और active molecules जब बढ़ते हैं तो rate of reaction भी बढ़ जाता तो last point यह था था point that point is activation energy तो आप बता सकता है extra energy gained by the collision known as activation energy and next lesson जा रहे हैं आपको बेंड अब में पाद effect of temperature पढ़ लिए when temperature increase temperature increase temperature increase active molecules also increase active molecules अपकर करेंगे आपस में active molecules also increase also increase and they collide, collide, collide between, collision between, collision between, collide, collide between each other, each other and gain, and gain threshold energy again threshold energy and gives, gives product तो प्यारे बच्चों यह theory कहते हैं कि temperature temperature पुटा तो एक वो energy diagram और activation energy की definition इसमें important निकल क्या है आपको पता चल गया होगा तो प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए अब अब आपन देखते हैं एक्टिविशन एनर्जी की क्या importance है तो एक्टिविशन एनर्जी से तो फाइदे है एक्टिविशन एनर्जी की importance लेक लेते हैं क्या काम आती है एक्टिविशन एनर्जी जादा होगी तो rate of reaction कम होगी बच्चे active लिख देख ते एक्टिव मतलब activation energy तेज तो molecule भी active जीरू नुपरा जाएगा क्यों क्योंकि ये तो energy barrier है rate of reaction rate of reaction universally proportional to activation energy ये activation energy जितनी जाता होगी activation energy जितनी जाता होगी rate of reaction उतना ही कम को का क्यों क्यों क्योंकि energy barrier है फ्यारे बच्चों दूसरा है तो यह लिखेंगे activation energy ये activation energy increase rate of reaction decrease तो जिखेंगे जिए दूसरा है जिए बच्चों इससी बता सकता है कोई रिक्स ने एक्जोथर्मी के एंडोत्रीम का आप से प्राला लगा सकते हैं तिक ना अपने जा सकता है इस बार द्यान देना इसको एक पाहड से निकलना ठीक है इस बार द्यान देना बटा यहां तो है reactant यह actieus energy यह तोój ratant झार और यह अने प्रडक्ट के इसको मान लेता हूं मै एक इटू बढ़ा कोई देएक nevertheless मुझे बताओ एक चीज बताओ लाप्हाड इटानी के निकल बाला हना पाहड पर चालने के ने उपरसे बिखके रिलीस मैं रिलीस मैं रिलीस इमिट वाली है कि अब बढ़े देखो आपको यूदरे देख तो आपकोई क्म दिर आपको ज्यादा पाइदा हुआ तो वाली तो जादा फाइदा हुआ यह एक्सल कैसी होई एक्जोथर्मिक क्या होई जब इटू बड़ा होगा यह एनर्जी पहाणी बलेक तो वह एक्जोथर्मिक को दिखाएगा एंडोथर्मिक प्रेक्सल का बहुत आसानी से देख सकते हो कि रिक्वार्मेंट तो ज्यादा अधिक पहार पर चड़ना है यह वारे इनर्जी एवन पाहर से उतरने वाली कौन सी है इटू यह कम है बचार यह ज्यादा आया है तो यहां से बढ़ा है इतू से तो आपको एनर्जी क्या होगी अधार देने बड़ेगी ज्यादाव पच् रहा हुगा यह कैसी यहीक्षम होगी अंडॉठ्रमीग कैसी होगी अंडॉठ्रमी प prayed यह और यहुड़ निटानार चाहिijn और राम के पुनिंहें यह क्या कर सकते हैं वेनी आरे चाहिा यहा। यह क्जी पीपाहिर अंडॉठ्रमीग भी यह तो प्यारे बच्चों एक तो यह है और एक activation energy निकालने के लिए और एक activation energy निकालने के लिए आरेनियस equation का जो antilog है equation उसकी log लेना आता है तो एक formula और है जिससे activation energy के numericals होंगे तो बहुत important formula NCRT का तो वह भी अपने लेख लेते है एक formula क्या है वो उसकी बात भी अपने कर लेते है वह यह formula है वह यह फॉर्मूला है विटा activation energy निकालने के अच्छी तरह जानते हो क्या है आरेनियस equation बोली है अभी अभी लिखे थी इस class के starting में लिखी आपने के इस प्रस्टू ए डॉट इय बाइ र्ट यह है आरेनियस equation इच्छी वाह रहे यह यह इंटी लॉग की इसका लॉग लेते है ना तो क्या जाएगा तेकिंग लॉग इन बोड साइड है तो आप लोग ले होगे इसका तो यह आजा लोग आफ के हाणिए उसको लोग यह धाट यह ओर रजाएगा यह यह दाएगा माइनस यह यह आए आठ है तो यह है ठीक है तो यह equation इसको equation अब अब इसको equation अब मान लिजिए temperature प्रेचर पेले temperature टीवन था इनिशियल लिखते थाओंगे, कि अनिशियल टेम्परेचर पहले कि नहीं है, मानली जीए T1, तो उसमें रेट गॉस्टेन्ट के अउगा के वन इसी तरह से आफ्टर रेक्शन, फाइनल टेम्परेचर, पाइनल टेम्परेचर मानली जीए T2 और रेट कॉस्टेंट के तू त पहले किस पौन में लिख सकते है, तो की लिए चाह जायगा, की जाया की टी कुटा तो यह equation number 1 होगी, अबर आदे निश्थियोरी है, यह वाली 1 है, तो यह उसकी उभी 2, इसी तरह से final temperature पर क्या जाएगा, log E k2 is equals to log E minus E by rt, 2, 3, equation number 3, बाब को क्या करना है, तो यह derivation की ज़रूर नहीं है, लेकिन वो equation कहां से आई, रटो के साचा derivation भी दिमार में आता साथ, अब equation 2 divided by 1, 2 में से equation, यह जो 3 है, 3 में से 2 को less करो, तो यह equation क्या रही है बेटा, log E k2 upon k1, minus करेंगे, equation 2 subtract, subtract from 3, equation 3, तो यह आजाएगा, log E k2 minus log E, k1 ratio निकाल जाता है, इसका हमें, यह तो कट जाएगा जब निकाल हो लेता हो, ठीक ना, करेंगे, एक माइनस करेंगा, अपने एक माइनस करेंगे लेता है, पहले, E a k2 है, minus k2, rt2, minus minus plus हो जाएगा यह लेतो, E a rt1, इसको क्या रही है, negative property log, divided, यह जाएगा log k2 upon k1 is plus 2, इसको आगे लेता है, आगे लेता है, E a upon r, okay, उसके बाद में, इसको प्लस को आगे ले रहा हूँ, इस minus 1 को पीछे ले रहा हूँ, 1 upon t1 minus 1 upon t2, कोई दिक्कत ही नहीं है, और log, natural log में उसको convert कर देता है, इसमें, main log में e natural log, log, base time k2 upon k1 is plus 2, E a upon 2.303, आग, यह दिक्टेशनल इस यह बादी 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 में इसको इसमें जाएगा, t1, t2, यह जाएगा, t2 minus t1, तो यह इसकी final equation, final Rhenius equation, यह रहा है, इस पर भी नहीं करते है, temperature given होंगे, और ratio दिया वाएगा, तो इस पर भी important है, यह कौन सी equation कराती है, यह दोस्ती की Rhenius equation, कौन सी Rhenius equation, यह था अपने Rhenius equation की पाद थी, temperature dependence of rate of reaction की पाद थी, अब पार्क करेंगे अपन लास्ट में, की temperature, rate of reaction double dot triple, क्यों हो जाती है, इसको पी discuss करता है, हां बेटा, तो temperature जो बढ़ता है, तो rate of reaction बढ़ता है, यह ठीक है, लेकि, it is found that, main statement जेकी मद्यान जेना, क्या रिखाया statement, not point है बेटा, it is found that, for a chemical reaction, which, with rise in the temperature 10 degree, किसी भी reaction का temperature 10 degree बढ़ता है, तो reaction rate double or triple हो जाता है, मैंने यह बात लेकिते है, क्यों के main line है बढ़ता है, कि rise to temperature by 10 degree, the rate constant nearly doubled, यह doubled हो जाती है, rate doubled क्यों हो जाती है, तो इसको काफी कुछ तो explain कर पाया था, कौन RNA is, it is explained by RNA is equation, RNA is equation अपने पढ़ी है, उससे explain किया रहा, final heat of the reaction, final heat of the reaction, depends upon the nature of the reactant and product, तो किस नेचर के reactant है, उस पर डिपेंड करता है, final heat submission, जो आते है ना, बढ़ता में बिकिती है जाएगी, activation energy तो उपायवाले हो गई, star point में बढ़ता, all the molecules, main statement बढ़ता है, in the reacting species, do not have similar kinetic energy, सबकी energy is equal नहीं हो सकती, मैं पार्टिकल मानलब पार्शिपेट करने वाला हूँ, सारे molecule, ठीकिना मेली energy अलग होगी, तो दिक्कत आई इसको समंझ में, ठीकिना कारें, then difficult to predict the behavior of the molecule, with precision, तो सबका energy अलगलग है, तो हम predict कैसे करें उसको accuracy से, हम कैसे उसको explain करें, तब फिर scientist ने, Ludwig and Boltzmann, कि का उसको साइंटिस ने explain किया है, Ludwig, Boltzmann and James Clot Maxwell, predict the behavior of large number of molecules, Ludwig, Boltzmann and James Clot ने large number of molecules के, शांदार तरीके से इसको explain किया है, यहने क्या कहा, कि सबकी activation energy equal नहीं होती है, लेकिन kinetic energy of maximum molecule, known as most probable kinetic energy, तो प्यारे रच्चोर, ध्यान जेना graph size बनना, और क्यू reaction rate double हो जाती है, Graphical presentation है, सांदा, क्या है graph क्या क्या ध्यान धीजिए, तो समझ आजाएगा, कि सबकी energy equal नहीं है, अब वह प्लॉट खीचता किस किस की बीच में, यह तो है, fraction of active molecule, fraction of active molecule, यानि active molecule का fraction है, माली यह total molecule तो एंटी, और उसके से जिसने activation energy gain कर ली वो है, N, E, तो N, E upon N, T, ठीक हो ठाक, N, E क्या है activation energy यह total molecules, और वो molecules जिसने activation energy gain कर ली, और यह है kinetic energy, यह कहता है, साइंटिस कहता है, कि सबकी kinetic energy equal ही होती है, तो एक्राफ आता ऐसे, लेकिन, कि सबकी equal नहीं है, तो अपन कहेंगे, कि maximum molecule की energy की जो होती है, उसका नाम है most probable kinetic energy, और वो यह सबका equal नहीं है, तो अपन ने का भी सबकी जो है यह इसका peak, यह सबकी, ठीक ना, average energy ले ले लिए सबके अपने इस तरह से, और इसका नाम रखा most probable, most probable kinetic energy, और इसमें जो यह है, maximum molecules जो है, उसके energy का नाम है most probable kinetic energy, अब होगा क्या, कि जब आप 10 degree temperature बढ़ाते हो, तो यहां भी देखना, जब 3 degree temperature है, यह temperature है, इस पर active molecules जिसने reaction में पार्सिपेट कर लिया है, वह यह area है, वह आपके 10 degree पर, यह है active molecules जो reaction में पार्सिपेट करने वाले molecule का area है, ठीक होटा, अब 10 दीदी बढ़ाईए तो क्या होगा, वो देखिये, जो आपके पर यह आपके बदेख़ाईए वी रओ, अ अब 21, अब 22, active molecule, active molecules is just doubled or triple, just doubled or triple, due to this, due to this, due to this, rate of reaction also, rate of reaction also. कैसे आईए देखते हैं कि यह है बच्चों ग्राफ किसकी से बीच में यह fraction of active molecules, यह total molecules और यह है active molecules, इसलिए इसका नाम आपन यहां है, fraction of active molecules, ओके और यहां है kinetic energy, अब आपने temperature, अब सबसे पहले तो d degree पर अपन कह सकते है, सबकी energy equal नहीं है तो अपन कहेंगे, यह जो, यहां पर आपके active molecules और यहां लिखेंगे, अपन most probable kinetic energy at d degree, यहां पर यहां पर यहां आएगा, most probable kinetic energy, किते पर t degree पर और अपने active molecules कितने हैं, इस area में, यह क्या है, area, यहां लिखेंगे हैं, area of active molecules, molecules किते डिगरी पर, टी डिगरी पर, यह area तेक लेना हमेटा है, अब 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 क्या करते हैं, तेंप्रिचर रियस करते हैं, तेंप्रिचर बढ़ाते हैं, क्या है, तेंप्रिचर बढ़ाने यहां, जो सारे मोलकियों में सबके इनर्जी होल्ग टी, थी वहांणे एकोल होगी, वही किसी के खाना नी खायावा, किसी के खायावाय, बेकिन जब सबको खाना खिला ती अचल अधिया था तो नो होगा क्या तेंप्रिचर में पर आने जो गैप है वो कम हो जाएगा और यह बढ़ेगी तो 10 degree temperature बढ़ाने पर पर यह आगिज है kinetic energy बढ़ेगी और यह जो gap है कम हो जाएगा और active molecule double हो जाएगे यह तो area क्या है नहीं टीडीगी पर और यह area adjustable इसका इस एरिया को आपन graph से अलग कर देते हैं ये कौन सा है t plus 10 १ ये जस्ट डबल है या नहीं अलग color के pen से दिखाना है इसको ये अलग है ये जस्ट डबल इसका t plus 10 Degree पर ठीक ना यह है अबना it is active molecules अधी न एरिया एरिया at 10 degree centigrade it is just double double है तो बच्चों simple सी बात है जब temperature बढ़ाता है तो active molecules ही double हो जाता है तो rate of reaction भी double होगा इस area का just area ये double है ये दो graph आप explain करेंगे इस तरह से हम इस chapter को यहां पर stop कर रहे हैं एक theory रहेगी वो इस बार नहीं है तो next day कभी वीडियो बनाके डाल देंगे और वो है collision theory ओके बाई